Hello friends and welcome to the exams made simple and we are back again with the Hindu complete newspaper analysis for 6th of January 2022. तो 6 जनवरी 2022 का The hindu newspaper analysis देखेंगे। शुरू करने से पहले भाई साहब, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो please do like it, do share it among your friends as well. उसको लाइक करने में कितना टाइम लगता है आप लोग को? वन पर्सन वन लाइक है, प्लीज़ लाइक करिए, है ना। कंटेंट तो अच्छा है ही, नहीं अच्छा तो मुझे बताइए कि कंटेंट नहीं अच्छा है, क्या करना है क्या नहीं करना है ना, तो that that should be done. Start करते हैं सबसे पहले आज के सवालों के साथ, जिनके जवाब आप देंगे। ये प्रीलिम्स के लिए स्पेसिफिक क्वेश्चंस हैं। पहला सवाल है, World Press Freedom Index is released by. World Press Freedom Index इनमें से कौन रिलीज करता है? Options are Reporters Without Borders, Pacific Research Institute, International Federation of Journalist, Reporters Committee for the Freedom of Press. दूसरा सवाल है, arrange the following ports from south to north. इनको साउथ से नॉर्थ आपको अरेंज करना है, ठीक है ना, साउथ से नॉर्थ आपको अरेंज करना है। First is Colombo port, second is Trincomalee, third is Hambantota and fourth is the third third is the Hambantota. तो कोलंबो, त्रिंकोमली और हम्बनटोटा, इन्हीं को आपको अरेंज करना है साउथ से नॉर्थ। तो 1 2 3, 3 2 1 या 1 3 2 या 3 1 2, इनमें से क्या ऑर्डर होगा ये मुझे आप बताइए। वैसे मैप मैंने आपको कई बार दिखाया है, अगर आप चाहेंगे तो एक बार आज फिर आपको दिखा दूंगा मैं, ठीक है ना। तीसरा सवाल है, धारा शक्ति, थैनोस, 1090, कृषक्ति, ये सारे न्यूज़ में थे, ये क्या है? Options are new cruise missiles developed by DRDO, new drones developed by ISRO, new innovative technologies to help the farmers, new technologies to mitigate air pollution. तो these are the three questions for you today. Please do try to answer these question. मैं आपको एक एक करके आंसर बताता हूँ, लेकिन आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपके कितने सही थे, ठीक है ना। पहला सवाल मैंने पूछा था कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स कौन निकालता है, इसका करेक्ट आंसर है ए, यानी कि रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। दूसरा सवाल मैंने आपसे पूछा था कि इन पोर्ट्स को आपको साउथ से नॉर्थ अरेंज करना है। बहुत ही आसान सवाल है। <clears throat> हम्बनटोटा पोर्ट तो बिल्कुल साउथ मोस्ट है, इन तीनों में बिल्कुल कॉमन सेंस है। हम्बनटोटा पोर्ट बिल्कुल साउथ मोस्ट है, तो 3 वाला सबसे साउथ हो जाएगा। फिर ट्रिंकोमली और कोलंबो में आई थिंक कोलंबो बीच में आता है, कोलंबो बिल्कुल बीच में आता है, तो फिर आएगा 1 और फिर आएगा त्रिंकोमली, थोड़ा ऊपर आता है त्रिंकोमली, है ना, जाफना के नीचे त्रिंकोमली आता है, तो वहां पर आपका 3 1 2 आंसर हो जाएगा, 3 1 2, यानी कि D will be the answer. और धारा शक्ति, थैनोस, 1090, कृषक्ति जो है ये न्यू इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज हैं to help the farmers. Map मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, let me show you the map as well.
तो ये आप देख रहे हो, ये ये श्रीलंका वाला मैप है। तो सबसे नीचे देखो देखो वैसे हम्बनटोटा से भी नीचे जो गाले का पोर्ट है है ना, याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट है है ना, पोर्ट ऑफ गाले। एंड उसके ऊपर आपको हम्बनटोटा पोर्ट दिख रहा होगा। बीच में देखो कोलंबो दिख रहा है, जो आपका वेस्टर्न साइड है, कोलंबो देखो वेस्टर्न साइड पे है, तो पोर्ट ऑफ कोलंबो बीच में है देखो। और फिर इधर साइड ईस्टर्न साइड में उससे थोड़ा सा ऊपर, मतलब बहुत ही मार्जिनल ऊपर है पोर्ट ऑफ ओलुविल, ठीक है ना, तो port of Oluvil is there. Then ऊपर अगर आप देखेंगे तो जस्ट जाफना और इन सब के नीचे मैंने देखा है आपको पोर्ट ऑफ त्रिंकोमली है, है ना। और फिर उसके नीचे आपको मन्नार आइलैंड इधर साइड दिख रहा होगा, मन्नार आइलैंड, एंड then उधर जो कच्चा थीवू आइलैंड है जो काफ़ी डिस्प्यूटेड भी रहा है पाक बे वाले रीजन में, वो भी वहाँ पे आपको दिखा दिया मैंने। तो ये आपको ओवरऑल एक मैप याद रखना, these are the map, this is the map of the ports of Sri Lanka basically. सबसे नीचे आपको पोर्ट ऑफ गाले दिख रहा होगा, बहुत ही फेमस क्रिकेट स्टेडियम भी है यहाँ पे, क्रिकेट का बहुत इंपॉर्टेंट मैच होता है। देन उसके ऊपर आपको पोर्ट ऑफ हम्बनटोटा दिख रहा है। देन आपको वेस्टर्न साइड पे पोर्ट ऑफ कोलंबो दिख रहा है। देन इधर ईस्टर्न साइड पे पोर्ट ऑफ ओलुविल दिख रहा है। देन उसके ऊपर त्रिंकोमली पोर्ट। देन ऊपर आप जाएंगे तो फिर वहाँ पे जाफना भी आपको मिलेगा। सबसे ऊपर अगर आप जाएंगे देखो तो पोर्ट ऑफ ये कनका सिंथुरई है and port of Point Pedro. These are the two ports जो कि बिल्कुल नदर्न मोस्ट पार्ट में है, पोर्ट ऑफ पॉइंट पेड्रो और पोर्ट ऑफ कनका सेन सेनुथुरई, ठीक है ना। तो ये भी आप याद रख सकते हैं। These are the things which you can remember. ऐसे क्वेश्चन देखो पूछ सकता है, ऐसा नहीं है कि नहीं पूछ सकता। तो this these questions can be asked in the examination. I hope you will remember this as well. आगे मूव करते हैं, आज का mains question of the day देखते हैं। Mains question of the day का आंसर आप लिख सकते हैं कमेंट सेक्शन में या फिर हमारे टेलीग्राम चैनल में tems ias आंसर राइटिंग का ग्रुप है, वहां पर आप लिख सकते हैं। क्वेश्चन है, what is misinformation, how does it destroys the various aspects of socio economic and political life of a nation. Misinformation क्या होती है और किस तरीके से मिस इन्फॉर्मेशन डिस्ट्रॉय करता है socio economic and political life of the nation. This is the question, very good question, very important question. Misinformation, disinformation काफी ज्यादा न्यूज में है। कल कल से मेंस एग्जामिनेशन शुरू होने वाला है, तो हम देखेंगे कल से पेपर भी डिस्कस करेंगे थोड़े बहुत। और एक और चीज़ है कि आप देखेंगे कि एग्जामिनेशन में ये सारी चीज़ें ज़्यादा पूछी जाती हैं ना, these are the things which are asked most in the examination. तो मैं कल आपको जब कल ऐसे का पेपर होगा तो उसके बाद जब नॉर्मल पेपर होंगे जी एस वन टू थ्री पे, तो अपन डिस्कस करके देखेंगे भी कि कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है ना। आगे मूव करते हैं, न्यूज़ एनालिसिस पार्ट में आते हैं। पहली जो न्यूज़ है वो हम कुछ टेक्नोलॉजीज़ के बारे में जानेंगे जो कि एग्रीकल्चर रिलेटेड टेक्नोलॉजीज़ हैं। <clears throat> तो अभी recently accelerating growth for new India's innovation mission start हुआ है in partnership with the common science centre, ठीक है ना। तो कुछ डिजिटल टेक्नोलॉजीज शोकेस की गई हैं जो कि रूरल इंडिया की, यानी कि एग्रीकल्चर की, रूरल इंडिया की मदद की जाएगी। तो पहली टेक्नोलॉजी है धारा शक्ति।
धारा शक्ति क्या है लिख लीजिए आप लोग। धारा शक्ति है easy to use soil organic carbon detection and testing kit, ठीक है ना। Easy to use soil organic carbon detection and testing kit which can help the farmers to optimum use the fertilizers, ठीक है ना। It can help to optimum use the fertilizers, to make sure you remember this thing. Second है सॉइल साथी। सॉइल साथी क्या है? Soil Saathi is basically a light weight chemistry analyzer with the ability to test 22 parameters in soil. तो soil Saathi is actually measuring the parameters of soil. याद रखिएगा ये सॉइल के अंदर का जो अलग-अलग केमिकल्स हैं, फर्टिलाइजर्स, मतलब जो भी सॉइल के अलग-अलग हेल्थ को रिप्रेजेंट करने वाली चीज़ें हैं उसकी, अ, वो करती हैं कि के-, उसकी केमिस्ट्री को एनालाइज करता है बेसिकली, ठीक है ना, उसकी केमिस्ट्री को एनालाइज करता है। Make sure you remember this. तीसरा है टैन नाइन्टी। टैन नाइन्टी एक पोर्टेबल कोल्ड स्टोरेज यूनिट है which will, uh, which will help to plug the gaps in cold chain, ठीक है ना। तो कोल्ड चेन में जो गैप्स आते हैं टैन नाइन्टी उसको फु-, फुलफिल करेगा। It will reduce the post harvest losses as well. तो क्योंकि अब कोल्ड स्टोरेज की कमी के कारण काफ़ी लॉसेज होते हैं फार्मर्स को, क्योंकि कुछ क्रॉप्स हैं जो ख़राब हो जाते हैं अगर कोल्ड स्टोरेज उनको नहीं मिलता है तो। तो ऐसे में फिर कोल्ड स्टोरेज की कमी को पूरा करने के लिए टैन नाइन्टी। Then Saptakrishi. Saptakrishi is a low cost technological solution that extend the shelf life of perishable horticultural produce. तो जो पेरिशेबल हॉर्टिकल्चरल प्रोड्यूस है उनकी शेल्फ लाइफ को बढ़ाने के लिए आप किसका यूज करेंगे? सप्त कृषि का यूज करेंगे, ठीक है ना। तो अभी तक मैंने आपको बताया धारा शक्ति। धारा शक्ति क्या बताया मैंने आपको? It's basically Dhara Shakti is easy to use soil organic carbon detection, ठीक है ना। दूसरा मैंने सॉइल साथी बताया, तो सॉइल साथी तो नाम से क्लियर है कि ये सॉइल के अंतर्गत जो पैरामीटर्स की केमिस्ट्री को डिटरमाइन करेगा। देन टेन नाइनटी मैंने आपको बताया कि पोर्टेबल कोल्ड स्टोरेज के लिए। देन आपको सप्त कृषि बताया, low cost technological solution that extend the shelf life of perishable horticultural produce. Then मैंने आपको कृषक्ति अब बता रहा हूं। कृषक्ति एक smart intelligent precision spraying drone है for crops that can drastically reduce the indiscriminate sprays of pesticide. तो जो इनडिस्क्रिमिनेटली हम पेस्टिसाइड स्प्रे करते हैं उसको रिमूव करने के लिए कृषक्ति का यूज कर सकते हैं, जो कि एक smart intelligent precision spraying drone है। It is a precision spraying drone, make sure you remember this. Then last, इसके बाद एक थानोस है। Thanos is also a drone based autonomous spraying platform that sprays an acre in a fraction of the time uniformly. तो थानोस भी एक ड्रोन है जो कि, अ, स्प्रे करने का ही काम करेगा। कुछ भी अगर आपको स्प्रे करना है, अगर आपको यूनिफॉर्मली स्प्रे करना है और कम टाइम में स्प्रे करना है तो आप थैनोस का यूज कर सकते हैं। देन इसके अलावा अवतार स्मॉल विंड टर्बाइन है। These are the wind turbines and they can be deployed as decentralised and distributed renewable energy solutions for the urban and rural India, ठीक है ना। That is the thing which is important. I hope you got clarity. और आपको ये सारे सात आठ जो भी मैंने आपको टेक्नोलॉजीज नहीं बताई उनको याद रखेंगे। These are the technology. और इनका जैसे कई बार अगर क्वेश्चन आ सकता है कि टेक्नोलॉजी एग्रीकल्चर को किस तरीके से हेल्प कर सकती है, या आपको क्वेश्चन एक ऐसे में आ सकता है कि किस तरीके से डिजिटल टेक्नोलॉजीज ने एग्रीकल्चरल लैंडस्केप को चेंज किया है। तो आप ये सारे एग्जाम्पल्स में अगर लिखेंगे तो आपको ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे, कहीं ना कहीं आपको ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे। अगली जो न्यूज़ है वो है रिगार्डिंग रानी वेलु नचियार। तो रानी वेलु नचियार की बर्थ एनिवर्सरी में प्राइम मिनिस्टर ने ट्रिब्यूट पे किया है। तो थोड़ा सा रानी वेलु नचियार के बारे में आपको बता देना चाहिए, है ना। Let me tell you some facts about Rani Velu Nachiyar. So Rani Velu Nachiyar is the eighteen century queen from Sivagangai district in Tamil Nadu. तो शिवगंगई डिस्ट्रिक्ट तमिलनाडु की एक रानी है ये रानी वेलु नचियार, एटीन सेंचुरी क्वीन है, who fought against the British rule to recapture her kingdom. She fought against the British rule to recapture her kingdom. She was known as the first queen to fight against the colonial power during this the, during that time, and she is widely known as Veera Mangai, यानी ब्रेव वुमेन। वीरा मंगई यानी वे ब्रेव वुमेन ये कहा जाता है इनको, ठीक है ना। And Velu Nachiyar was born in 1730, 1730 में उनका जन्म हुआ था। She was the princess of Ramanathapuram. She was the princess of Ramanathapuram and she was the only child. She was trained in archery, horse riding, martial arts and even handling different weapons. And सोलह साल की उम्र में उनकी शादी करा दी गई, ठीक है ना, शिवगंगई के मन्नार मुथु वंदुगंथूर के साथ। एंड इसके अलावा यहाँ पे याद रखेगा, इनका बाद उनका नाम वेल्लाची पड़ गया। The name was given to her was Vellachi. 1772 में British troops and Nawab of Arcot they came together and invaded the Sivagangai. 1772 में ब्रिटिश ट्रूप्स और नवाब ऑफ आरकोट जो थे दे इन्वेडेड शिवगंगई। एंड इस समय उनके जो पति थे, her husband died fighting this king this war. And Velu Nachiyar वहां से किसी तरीके से एस्केप कर गई अपनी बेटी वेलाची के साथ। सो Vellachi was the daughter, याद रखें वेलाची वाज द डॉटर, उनके साथ वो चली गई। एंड ड्यूरिंग दिस टाइम वो उन्होंने काफ़ी किंगडम्स के साथ अलायंस बनाया और उसके बाद ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट प्लॉट किया। And then finally Velu Nachiyar was successful in recapturing her kingdom and hence again became the king queen of Sivagangai again. तो शिवगंगई की दोबारा से फिर वो क्वीन बन जाती हैं। यही थी कहानी वेलु नचियार की। अब एक मूवी के लिए तैयार रहो, मूवी भी ज़रूरी है, movies are good good means of understanding this things, लेकिन अभी आपको तो पता चल गया ना ओवरऑल की क्या है ये, है ना। तो Velu Nachiyar was this was the story. And एक और चीज़, she she proudly ruled for ten years, nearly ten years. And उन्होंने एक वुमेन्स ओनली आर्मी भी बनाई थी जिसका नाम उड़ैयाल है। Udaiyal, women's only army Udaiyal was found by Velu Nachiyar, ठीक है ना। तो ये भी आप याद रख सकते हैं। अगली न्यूज़ है, अभी recently vice president of India एक जगह भाषण दे रहे थे जिसमें उन्होंने कहा कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो है इट फॉलोज द नई तालीम ऑफ महात्मा गांधी। महात्मा गांधी ने एक नई तालीम का कंसेप्ट दिया था ज-, वही चीज़ वाइस प्रेसिडेंट ने कहा है कि जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है एक्चुअली में वो नई तालीम को फॉलो करती है, इट फॉलोज द नई तालीम कंसेप्ट ऑफ महात्मा गांधी, ठीक है ना। तो महात्मा गांधी इंटरनेशनल हिंदी यूनिवर्सिटी के सिल्वर जुबली सेलिब्रेशन में आए थे वाइस प्रेसिडेंट और वहाँ पे उन्होंने नई तालीम के बारे में बताया। अब जो फ्रेज है नई तालीम, it's a combination of two words, नई मीन्स न्यू एंड तालीम is a Urdu word for education, new education, तालीम इज फॉर एजुकेशन, ठीक है ना। तो न्यू एजुकेशन, नई तालीम। महात्मा गांधी ने इंट्रोड्यूस किया था नई तालीम का कंसेप्ट 1937 में, ठीक है ना। तो Mahatma Gandhi introduce the concept of Nai Talim in 1937 and the concept laid emphasis on making mother tongue as the medium of instruction. तो उनकी जो नई तालीम थी एक्चुअली में, उसमें उन्होंने काफ़ी फोकस किया था मदर टंग में कि भैया mother tongue should be the medium of education. और अभी हम देख रहे हैं क्या, अभी हमने देखा कि इस बार की जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है वो शुरू के पाँच साल मदर टंग में ही टीच करने को मैंडेटरी कर रही है, ठीक है ना। इसके अलावा free compulsory education and reskilling to the students, ठीक है ना, यानी कि फ्री कंपलसरी एजुकेशन होना चाहिए और स्किल ट्रेनिंग होनी चाहिए स्टूडेंट्स को। तो नई तालीम में ये सारे कंसेप्ट हैं, मदर टंग का कंसेप्ट था, फ्री एजुकेशन का कंसेप्ट था, इसके अलावा स्किल ट्रेनिंग का कंसेप्ट था, वो सारी कहीं ना कहीं इंट्रोड्यूस की गई हैं इस बार के जो अपनी न्यू एजुकेशन पॉलिसी है, ठीक है ना। इस कंसेप्ट में जो नई तालीम का कंसेप्ट है उसमें चार बेसिक प्रिंसिपल है। पहला, education on learning in mother tongue along with handicraft work. पहला उन्होंने कहा education should be with in the mother tongue and along with handicraft work, मतलब कि स्किल भी उसके साथ डेवलप होनी चाहिए। तीसरा देखो उन्होंने लिखा है, दूसरा, work should be linked with most useful vocational needs of the locality. तो वोकेशनल नीड्स के साथ वर्क को जोड़ने का बात उन्होंने, अभी एजुकेशन आप देखोगे इस बार की न्यू एजुकेशन पॉलिसी में भी यही है कि भैया छठवीं के बाद उनको वोकेशनल ट्रेनिंग और ये सब भी कराने के लिए उन्होंने बोला है। तो दूसरा should be the vocational needs of the locality. तीसरा है learning should be linked with vocational work, learning को वोकेशनल वर्क के साथ जोड़ने के लिए, ठीक है ना। और सेकंड एक्चुअली वो है कि जो आप जो भी वर्क कराएं वो सबसे ज्यादा जो नीड्स है लोकेलिटी की उससे रिलेटेड होना चाहिए। तीसरा एक्चुअली में वोकेशनल ट्रेनिंग से रिलेटेड है, ठीक है ना। तो second is actually the needs of the society, केवल नीड बेस्ड होना चाहिए, जिस चीज की जरूरत है सोसाइटी को उसी के अकॉर्डिंग आपको काम निकालने चाहिए। काम भाई ऑब्वियस सी बात है, अगर सोसाइटी को जरूरत है दवाई बनाने के लिए और आप लोग बना रहे हैं कुछ और, तो फिर वो मतलब नहीं है ना। सोसाइटी को अगर ज़रूरत है खेल कूद की और आप करवा रहे हैं कुछ और, तो फिर कोई मतलब नहीं। तो जिस चीज़ की ज़रूरत है वही करवाओ। दूसरा तीसरा चीज़ उन्होंने कहा है वोकेशनल ट्रेनिंग के साथ, वोकेशनल वर्क के साथ आप एजुकेशन को जोड़ो। एंड चौथा है work should be socially useful and productive, ठीक है ना। Work should be socially useful and productive, ठीक है।
इसको भी याद रखिएगा। फिर Mahatma Gandhi international Hindi Hindi university के बारे में बता दूं कि it is it was established to fulfil the dream of Mahatma Gandhi and Hindi should not only be the national language of the country but also should gain the status of world language, ऐसा महात्मा गांधी जी का मानना था। इसको प्रमोट करने के लिए बनाया गया। And first world Hindi conference organise हुई थी नागपुर में 1975 में। First world Hindi conference organise हुई थी नागपुर में 1975 में, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। These are things which you can remember. अगली न्यूज़ है 10.74 lakh birds flock to Chilika lake. अब चिल्का लेक में एक्चुअली बहुत सारी बर्ड्स आती हैं, जिसमें कि आपका मंगोलियन गुल भी है, आती है, मंगोलियन गुल आती है। फिर पिंटेल स्पीशीज ऑफ डक्स, जिसमें कि नदन पिंटेल आती है, गढ़वाल आती है, यूरेशियन विजयन आती है, ठीक है ना। तो ये भी आपकी काफ़ी स्पीशीज हैं जो कि यहाँ पे आती रहती है, ठीक है ना। अब यहाँ पे मैं आपको इसके बारे में थोड़ा आपको बाद में बताऊंगा, पहले मैं आपको बता दूं कि चिलिका लेक के बारे में कुछ फैक्ट्स। तो चिलिका लेक जो है basically it's very rich in biodiversity and ecological significance. Chilika was designated as the first Ramsar site of India. ये भी आपको याद रखना है कि ये पहली रामसर साइट थी, न केवल ये पहली रामसर साइट थी बल्कि चिलिका लेक तो आपके उसमें भी आती थी, मॉन्ट्रैक्स रिकॉर्ड के अंतर्गत भी आती थी। तो मॉन्ट्रैक्स रिकॉर्ड में तो केवल तीन साइट्स आती हैं इंडिया की, है ना, याद रखिएगा इंडिया की केवल तीन साइट्स है जो कि मॉन्ट्रैक्स रिकॉर्ड के अंतर्गत आती हैं, जिसमें I think Keibul Lamjao आपका मणिपुर वाला रीजन है, केवलादेव आपका I think Rajasthan वाला है, और ये चिलिका लेक तीसरा था। बट चिलिका लेक को फिर बाद में हटा दिया क्योंकि अच्छा अच्छा वहाँ पे काम हुआ सेविंग का इन सबका। तो ये आपको याद रखना है कि Chilika lake was later remove from that, but Ramsar site में पहली रामसर साइट थी। और यहाँ पे एक नालाबान आइलैंड है within the lagoon that is notified as a bird sanctuary, ठीक है। तो नालाबान आइलैंड आपको याद रखना कि चिलिका के अंतर्गत एक नालाबन, नालाबन या नालाबान आइलैंड भी है which is located inside the lagoon and it is a bird sanctuary under wild life protection act, ठीक है ना। एक बर्ड सेंचुरी के रूप में काफ़ी बर्ड्स यहाँ पर आती रहती हैं, आपको ये भी याद रखना है, ठीक है ना। इसी के साथ एक और टॉपिक यहाँ पे न्यूज़ में था, वो था बी एन एच एस यानी कि Bombay natural history society. Bombay natural history society ये बनी थी 15 सितंबर अठारह को, याद रखिएगा ये 15 सितंबर 1883 को आई थी। And it is one of the largest non governmental organisations in India. It is one of the largest non governmental organisations in India which is engaged in conservation and biodiversity research. तो कंजर्वेशन और बायोडाइवर्सिटी रिसर्च में इन्वॉल्व है ये। It's a partner of Bird Life International in India. ये बर्ड लाइफ इंटरनेशनल की पार्टनर भी है। And it is designated as a scientific and industrial research organisations by the department of science and technology. तो science and industrial research organisation के रूप में इसको दर्जा प्राप्त है by department of science and technology. Logo जो है बी एन एच एस का वो ग्रेट हॉर्नबिल है। The logo of B N H S is great hornbill. इसके अलावा एक इंटरनेट ऑफ बर्ड्स नाम की चीज़ भी इसने डेवलप की है। आईटी कंसल्टेंसी फर्म एक्सेंचर के साथ मिलकर के बीएनएचएस ने डेवलप की इंटरनेट ऑफ बर्ड्स प्लेटफॉर्म, जिसमें अलग-अलग बर्ड स्पीशीज़ को, अ, आइडेंटिफाई किया जाता है और उनके बारे में डिटेल्स रखी जाती है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है, ठीक है ना, मशीन लर्निंग का यूज़ किया जाता है, डिजिटल फोटोज़ अपलोड किए जाते हैं और इसके थ्रू उसका एक पूरा डेटाबेस और ये सब बनाया जा रहा है। तो internet of birds that is the thing, BNHS आप याद रख सकते हैं। 15 सितंबर अठारह सौ तिरासी, एटीन एट्टी थ्री को ये फॉर्मेशन हुआ था इसका, ठीक है। आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स है जिसके बारे में हमको डिस्कस करना है। तो you can move ahead with me. Mullaperiyar का नाम था, तो एक बार मुल्ला पेरियार डैम के बारे में आपको फिर से बता देता हूँ। अ, अभी आपको मेकेदातु दो चीज़ें पता होनी चाहिए, मुल्ला पेरियार डैम और मेकेदातु। तो मुल्ला पेरियार डैम बेसिकली एक 123 साल पुराना डैम है, which is located on the confluence of two rivers, that is Mullayar and Periyar river. तो मुल्लयार और पेरियार रिवर के कॉन्फ्लुएंस पर है ये मुल्ला पेरियार डैम, और ये केरला में है, इडुक्की डिस्ट्रिक्ट में, केरला के इडुक्की डिस्ट्रिक्ट में है। लेकिन जो इसका ऑपरेशन है, उसका जो मेंटेनेंस है वो तमिलनाडु करता है। And, uh, that is nine ninety nine year, uh, lease agreement, 999 सालों का लीज एग्रीमेंट हुआ था ड्यूरिंग द ब्रिटिश रूल, uh, जिसने कि ऑपरेशनल राइट्स जो थे वो किसको हैंड ओवर कर दिए थे, तमिलनाडु को हैंड ओवर कर दिए थे, ठीक है ना। And the dam intends to divert the water, uh, of the west flowing Periyar river eastward to the to aid the rain shadow region of Tamil Nadu. तो काफ़ी ज़्यादा जो रेन शैडो रीजन्स हैं तमिलनाडु के, उनको पानी की कमी को पूरा करता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पेरियार रिवर की बात चली तो पेरियार रिवर बता दो, it is the longest river of the Kerala, Kerala की लॉन्गेस्ट रिवर है, लाइफ लाइन ऑफ केरला भी कहलाती है ये, लाइफ लाइन ऑफ केरला भी इसे कहते हैं। एंड इसका जो पेरियार का जो ओरिजिन है वो शिवगिरी हिल्स वेस्टर्न घाट से है, शिवगिरी हिल्स वेस्टर्न घाट, और फिर ये पेरियार नेशनल पार्क से भी बहती है। इसकी जो मेजर ट्रिब्यूटरीज हैं वो उसमें, अ, अ, मुथीरा पुया आती है, अ, मुल्लयार आती है, चेरुथोनी आती है और पेरिंजनकुट्टी आती है, पेरिजनकुट्टी, ठीक है ना, याद रखिएगा। मुथीरा पुया एंड मुल्लयार, चेरुथोनी एंड पेरिजनकुट्टी, याद रखिएगा। These are the rivers which are the tributaries of Periyar river, ठीक है ना। तो I hope you will remember this, ठीक है ना। एंड मेकेदातु तो डिस्प्यूट है दो स्टेट्स के बीच में, आपको पता होना चाहिए कि मेकेदातु कौन से दो स्टेट्स के बीच का डिस्प्यूट है। It's a dispute between, uh, Tamil Nadu and, uh, Karnataka, ठीक है ना। तमिलनाडु और कर्नाटका के बीच का डिस्प्यूट है, uh, मेकेदातु डिस्प्यूट। कावेरी रिवर पे मेकेदातु डिस्प्यूट बन रहा है, है ना। एंड, uh, तमिलनाडु बेसिकली इसको अपोज कर रहा है for Karnataka is constructing this Mekedatu dam, Mekedatu, uh, dam construct कर रहा है कर्नाटका, इसलिए, uh, कावेरी नदी पे, इसीलिए तमिलनाडु इसका अपोज करता है, ठीक है ना। तमिलनाडु कह रहा है कि नहीं भैया आप गलत कर रहे हो क्योंकि हमारे यहाँ पानी की कमी हो जाएगी अगर आप इस तरीके से करोगे, ठीक है ना। तो अभी आपको, आ, That is the thing which is important, you will you have to remember this, ठीक है ना। फिर आगे, आगे आपको और बता दूं मैं दूसरी इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ आइटम्स हैं, let me tell you the news analysis में। अ, अगली जो न्यूज़ है वो है Chinese challenge uncovers the Indian fragilities. अब यहाँ पर बेसिकली जो बात चल रही है वो ये चल रही है कि जो इन, जो चाइनीज़ हैं उन्होंने किस तरीके से असर्टिवली इंडिया के, अ, जो बॉर्डर एरियाज हैं, जैसे लद्दाख वाला जो प्रॉ-, प्रॉपर एरिया है वहाँ पे किस तरीके से कंस्ट्रक्शन शुरू कर दिया है। मैंने आपको बताया था कि पेंगोंग में कंस्ट्रक्शन शुरू कर दिया उन्होंने, नॉर्थ पेंगोंग से साउथ पेंगोंग में, भले ही इन्होंने चाइनीज़ टेरिटरी में किया है बट इनका असर्टिवनेस जो है बढ़ता जा रहा है, और इनका असर्टिवनेस बढ़ता तो जा रहा है बट इंडिया वहाँ पे कुछ कर नहीं रहा ना। India has lost all the options. Author का ये कहना है कि इंडिया के ऐसे लग रहा है जैसे सारे ऑप्शन खत्म हो चुके हैं, है ना। अ, इंडिया काफ़ी सबमिसिव बिहेव कर, देखो लिखा है कि India, the reason for such submissive behaviour by the, uh, by India is the, is basically India has lost all the ran out, out of all the proactive options. India सारे प्रोएक्टिव ऑप्शंस, uh, लॉस्ट आउट कर चुका है, ठीक है ना। तो बेसिकली ये इनका कहना है कि इंडिया, uh, को असर्टिवली ही, मैंने कल भी आपको कहा था कि इंडिया को असर्टिवली ही इनको डील करना चाहिए था, बट नहीं, they are not doing like that. Uh, हमको जैसे अभी, जैसे कल भी किसी ने कमेंट किया था I think कि विंटर ओलंपिक्स को हम, uh, जो अभी ओलंपिक्स होने वाले हैं चाइना में, उसको तो हम बायकॉट कर नहीं पा रहे, तो we should be doing that. Start करो ना आप, इनके, इनके जिस तरह के बिहेवियर हैं, इस तरह के जिस तरह के सैटेलाइट विलेजेस और ये सब बनाते रहते हैं, कंस्ट्रक्शन इतना ज़्यादा कर रहे हैं, या तो आप भी कंस्ट्रक्शन शुरू करो या तो आप भी फिर वहाँ पे उसका बॉयकॉट करना शुरू करो। तो any something must be done ना, कुछ तो करना पड़ेगा आपको। तो that is what, and यही चीज़ हम उम्मीद भी करते हैं कि इंडिया करेगा। दूसरी जो न्यूज़ है वो है, अ, regarding the national law universities, national law universities के रिगार्डिंग, एन एल यूज़ के रिगार्डिंग। तो यहाँ पे ऑथर ने कुछ एन एल यूज़ की प्रॉब्लम बताई है और उसके कुछ सोल्यूशंस बताए। सबसे पहला ऑथर ने बताया कि एन एल यूज़ जो है, नाम तो उनका नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी है, बट ये कॉन्ट्रडिक्शन है। क्यों? Because they are established and partially funded by the state governments. ये, ये तो एस्टैब्लिश्ड भी और पार्शियली फंडेड होते हैं बाय द स्टेट गवर्नमेंट्स, ठीक है ना। तो national law universities therefore have to operate in an increasingly fluid political environment, ठीक है ना। तो एक तो यार नाम इनका आपने नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दे दिया है, अ, नाम उनका नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दे दिया है, लेकिन ये जो इनकी जो फंडिंग होती है वो partially funded by the state government होता है, they are partially funded by the state government. And दूसरी चीज़ ये भी कि ये, ये नेशनल, नेशनली ये एस्टैब्लिश नहीं किए जाते। तो ये सबसे पहले तो कॉन्ट्रडिक्शन है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रख सकते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है आपको वो ये है कि काफ़ी इनको क-, कंपटीशन अभी रिसेंटली फेस करना पड़ रहा है, अ, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के साथ भी, ठीक है ना। ऑब्वियस सी बात है ये आई आई टीज़ और आई आई एम्स तो है नहीं, तो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के साथ काफ़ी इनको कंपटीशन फेस करना पड़ रहा है। अ, दूसरा यहाँ पे एक ऑथर ने कहा है कि भैया यहाँ पे जो, अ, जो लीगल एजुकेशन है वो थ्योरेटिकल ज़्यादा है। आजकल जो प्रॉब्लम चल रही है एजुकेशन में, सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये चल रही है कि जो, अ, जो एकेडमिक्स होता है वो ज़्यादातर थ्योरेटिकल होता है, ऑब्वियसली बात है, थ्योरी उसमें ज़्यादा पढ़ाई जाती है। अब ऑथर ने कहा कि देखो लीगल एजुकेशन एक ऐसा चीज़ है जहाँ पे आपको प्रैक्टिस, प्रैक्टिस बोलते ही है, है ना, लॉ की तो पूरा प्रैक्टिस ही कहा जाता है ना, तो लीगल एजुकेशन में प्रैक्टिस बहुत मैटर करती है कि कितना आपने प्रैक्टिस किया है। तो जितने भी इसके ग्रेजुएट्स भी अगर निकल रहे हैं, नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी के अगर ग्रेजुएट्स भी निकल रहे हैं, तो उनको प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है, प्रैक्टिस करते आना चाहिए ना। अगर आपने प्रैक्टिस नहीं की तो आपका फिर लीगल एजुकेशन किसी काम का नहीं रह जाएगा। तो practice is very important and यही चीज़ यूनिवर्सिटी को अपने करिकुलम में भी इनकलकेट करनी चाहिए, प्रैक्टिस वाला एस्पेक्ट। तीसरा चीज़ ऑथर ने कहा है कि भैया आपकी जो सोशल रियलिटी है लीगल एजुकेशन से कहीं ना कहीं दूर भाग रहा है, तो एक जो सोशल रियलिटी है उसका कनेक्ट होना चाहिए लीगल एजुकेशन के साथ, सोशल रियलिटीज़ का कनेक्ट होना चाहिए, तभी तो वो एड्रेस कर पाएंगे प्रॉब्लम्स को। इश्यूज को एड्रेस कैसे करेंगे आप? वर्केबल सोल्यूशन कब निकालेंगे? आप वर्केबल सोल्यूशन तब निकालेंगे जब आपकी शिक्षा आपको समस्या बता रही हो, आपकी शिक्षा जब आपको उस समस्या के प्रति जागरूक कर रही हो, तब आप जाकर के सोल्यूशन निकालेंगे। लेकिन अगर आप सोल्यूशन, मतलब अगर आप सोशल कनेक्ट ही नहीं है आपके अंदर, आपको सोशल रियलिटी ही नहीं पता, तो आप फिर कुछ नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना। इसके अलावा ऑथर ने यह भी कहा है कि भैया सबसे इंपॉर्टेंट जो काम है वो ये है कि आपको एकेडमिक्स के लिए, पढ़ाने के लिए, टीचिंग के लिए अलग फैकल्टी होनी चाहिए और आपको रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए अलग फैकल्टी चाहिए। आज क्या दिक्कत है कि वही फैकल्टी रिसर्च में भी लगी है, वही फैकल्टी क्लास भी ले रही है, तो ऐसे में ना रिसर्च कर पा रही है प्रॉपरली, ना क्लास कर पा रही है। जब रिसर्च कर रही होगी तो वो क्लास के बारे में सोचेगी, जब क्लास कर रही होगी तो रिसर्च के बारे में सोचेगी। तो ऐसे में you should divide the two and research की सेपरेट फैकल्टीज होनी चाहिए एंड टीचिंग की सेपरेट फैकल्टीज होनी चाहिए, ठीक है ना। इसके अलावा ऑथर ने कहा है कि नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज के इंटरनल इश्यूज भी, जैसे कि मैंने आपको बताया कि stiff competition from the private universities faculties, और काफ़ी पे भी है प्राइवेट में, तो जो फैकल्टीज है वो भी उधर जाना चाहते हैं। इसके अलावा another reason for student protest in national universities has been the inability of the leadership to respond to the needs of the students and faculty. तो कई बार क्या होता है, जो लीडरशिप है, जो गवर्नमेंट में है, जो पावर में है, वो कई बार नेशनल यूनिवर्सिटी के बच्चों की, टीचर्स की, फैकल्टीज की, स्टाफ की, उनकी डिमांड्स को फुलफिल नहीं कर पाते हैं, उनके बारे में ध्यान नहीं दे पाते हैं। That is the major reason क्यों यहाँ पे प्रोटेस्ट होते हैं। इसके अलावा जो फाइनेंस का या फंडिंग का जो है सबसे बड़ा इशू है, क्योंकि स्टेट्स धीरे धीरे विड्रॉ करेंगे फंडिंग को और फिर नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज़ को खुद के सोर्सेज बनाने पड़ेंगे अगर उनको सर्वाइव करना है तो। तो ऐसे में बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा सर्वाइव करना, and that is the reason why author is saying that कि ये फाइनेंशियल जो, जो प्रॉब्लम्स हैं ये और ज़्यादा मल्टीप्लाई होने वाली है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम कम नहीं रहेंगी, they will और फर्दर मल्टीप्लाई, ठीक है ना। इसके बाद ऑथर ने यह भी कहा है कि जो it is equally important that pedagogy must focus on practical aspects of law rather than just theory. तो केवल थ्योरी नहीं बल्कि प्रैक्टिकल एस्पेक्ट ऑफ लॉ पे भी फोकस करना चाहिए। And the courses must invigorate the classrooms with experience of practitioners and arm and arm our students with the practical understanding and functioning of the law. तो ऑब्वियसली बात है, practical understanding, functioning of law, ये सारी चीज़ें हमारे स्टूडेंट्स को uh, समझानी चाहिए। ऐसा कुछ हमको करिकुलम बनाना चाहिए कि ये पूरा प्रैक्टिकल एस्पेक्ट ऑफ लॉ के साथ डील करे। This is what is expected, यही कुछ उम्मीद है, ठीक है ना। And also there is a need to establish an independent regulator for legal education in India. सबसे ऑथर ने सजेशन दिया कि भैया लीगल एजुकेशन का आप एक तो इंडिपेंडेंट रेगुलेटर बनाओ, इंडिपेंडेंट रेगुलेटर बनाओ, बाकी का आपने बनाया लेकिन लीगल एजुकेशन का आपने नहीं बनाया। There should be an independent regulator for the legal education in India as well. These are the suggestions. I hope you got clarity. That is it for this video, uh, this editorial I think. आगे मूव करते हैं, ठीक है ना। देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स हैं जिनके बारे में हमको डिस्कस करना है। तो you can move ahead with me. यहाँ पे ऐसी कोई ऐसी न्यूज़ नहीं है जो हम डिस्कस करें, है ना, तो you can be safe and sure of that. आगे देख लेते हैं, यहाँ पे भी ऐसा कोई नहीं है। ये सारा अभी कोविड का भी चल रहा है, काफ़ी ज़्यादा कोविड भी आ रहा है, तो आप लोग थोड़ा सेफ भी रहिएगा, है ना, बी सेफ। एंड uh, जितने प्रिकॉशंस हैं कोविड के, कोविड इंड्यूस्ड प्रिकॉशंस, वो तो आप लेते ही रहिए। एंड uh, अब फिर से समय आ गया है कि आप uh, कहीं ना कहीं uh, घर में रह के पढ़ाई करें बढ़िया अपना, है ना, घर में रहिए बढ़िया, अच्छे से पढ़िए, ज़्यादा इधर उधर की चीज़ों में ध्यान न दीजिए। आगे देख ले China's bridge over Pangong Tso, ये मैंने वैसे आपको बता दिया already, I have told you this thing. यहाँ पे ज़्यादा कुछ डिस्कस करने का है नहीं यहाँ पे। And granite scarcity problem in Kerala, यहाँ पर दिक्कत ये हो रही है कि केरला अभी दो तीन नए प्रोजेक्ट लेकर के आया। मैंने आपको सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट बताया, बनाया, बताया था। सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट काहे का है? केरला में सेमी हाई स्पीड रेलवे का है। याद रखिएगा, silver line is actually a semi high speed project, railway project in Kerala. और सिल्वर लाइन इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए वहाँ पे ग्रेनाइट की ज़रूरत है, लेकिन कंस्ट्रक्शन मटेरियल का काफ़ी शॉर्टेज केरला में देखने को मिल रहा है because of the curves in quarrying. तो क्वेरिंग में जो कर्व्स लगे थे uh, उस कारण से क्या आ रहा है कि शॉर्टेज ऑफ ग्रेनाइट है, which is a construction material, and इसीलिए पूरे केरला में कंस्ट्रक्शन मटेरियल का शॉर्टेज चल रहा है, ठीक है ना। इसीलिए जितने भी मेजर प्रोजेक्ट्स थे कंस्ट्रक्शन के, उन पर कहीं ना कहीं ब्रेक लगा हुआ था केरला में। तो this was the major problem of that region. तो ये मैंने आपको बता दिया, आपको ओवरऑल एक आइडिया होना चाहिए कि क्या प्रॉब्लम कहाँ चल रहा है, ठीक है ना। So that is the thing, and this is it for this video friends. I hope you liked our video. Please do like and subscribe. Keep loving us, keep sharing us. Thank you and have a nice day.